तो चलिए आज का सेशन हम स्टार्ट करते हैं और आज आपको सिखाते हैं कि रेलगाड़ी वाले प्रश्न कैसे हल किया जाता है, उसको कैसे सॉल्व करते हैं। तो स्क्रीन पे क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन कह रहा है कि एक रेलगाड़ी बहत्तर मीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, तो उसकी चाल मीटर प्रति सेकंड में ज्ञात करना है। तो चलिए सबसे पहले हम फार्मूला बताते हैं, उसके बाद आसानी से सॉल्व करेंगे। तो देखिए, मीटर प्रति सेकंड में अगर हमको चाल निकालना है तो क्या होगा, किलोमीटर प्रति घंटा में चाल गुना पाँच बट्टा अट्ठारह। तो मीटर प्रति सेकंड निकालने के लिए हमें इतना लिखना पड़ेगा पाँच बाई अट्ठारह, यानी जितना दिया है मीटर प्रति घंटा में उसको हम लिखेंगे और पाँच बाई अट्ठारह से काट देंगे। क्लियर? <clears throat> अगर हमको किलोमीटर प्रति घंटा में दिया हो और मीटर प्रति सेकंड में निकालना हो तो उसके लिए क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे किलोमीटर प्रति घंटा में चाल, देखते रहिए। इसमें करेंगे क्या, मीटर प्रति सेकंड में चाल गुना क्या कर देंगे, अट्ठारह बट्टा पाँच। जो मीटर प्रति घंटा में जो दिया होगा उसको लिखेंगे, मीटर प्रति सेकंड को लिखकर और अठारह बाई पाँच से डिवाइड कर देंगे, आसानी से निकल जाएगा। तो चलिए हम पहले प्रश्न पे चलते हैं, उसको सॉल्व करके आपको समझाते हैं। क्लियर? तो इतना समझ में आया ना? देखिए सॉल्व कैसे करेंगे, ध्यान से देखिएगा। इसमें कह रहा है मीटर प्रति सेकंड, यानी मीटर प्रति सेकंड में चाल निकालना है, इक्वल टू कितना दिया है, बहत्तर मीटर प्रति घंटा, गुने क्या करेंगे, पाँच बट्टा अट्ठारह कर देंगे। काटिए, अठारह अठारह चौका बहत्तर, यानी कि चार गुने पाँच कितना आया, बीस मीटर प्रति सेकंड। आसानी से आंसर निकल गया। तो इतनी आसानी से हम सॉल्व कर सकते हैं। और देखिए और बताते हैं, मान लीजिए दिया है कि रेलगाड़ी की एक, एक कोई कार नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है। अब उसकी चाल हमें निकालना है, मीटर प्रति सेकंड में निकालना है, तो क्या करेंगे, फिर वही काम करेंगे, यानी नब्बे गुने पाँच बट्टा अठारह कर देंगे, अठारह पचे नब्बे और पचाह पच्चीस मीटर प्रति सेकंड आ गया आंसर। तो इतनी आसानी से सॉल्व करते हैं। चलिए एक और प्रश्न बताते हैं जिससे आपका कंसेप्ट पूरा समाप्त हो जाएगा।
यानी क्लियर हो जाएगा सर। देखिए अगर कह रहा है कि कोई रेलगाड़ी, यानी रेलगाड़ी जो है 25 मीटर प्रति सेकेंड की चाल से चल रही है, अब निकालना क्या है, किलोमीटर प्रति घंटा में चाल निकालना है, चाल निकालना है। क्या करेंगे देखिए, कुछ नहीं करना है, किलोमीटर प्रति घंटा में निकालना है तो टोटल कितना दिया है 25, और गुना कर देंगे अठारह बटा पाँच, इसमें पलट देंगे पचास पच्चीस अठारह पचे नब्बे, नब्बे आ गया हमारा क्या <clears throat> kilometre प्रति घंटा, समझे। तो इतना आंसर हो जाता है। तो इतनी आसानी से हम सॉल्व करते हैं। और देखना है तो देखिए इधर 36 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से कोई कार चल रही है, अब उसकी क्या करना है, चाल जो है मीटर प्रति सेकंड में निकालना है। तो बस इतनी आसानी से देखते हैं कितना आसानी से सॉल्व करते हैं। कुछ नहीं करेंगे, मीटर प्रति सेकंड में निकालना है तो 36 लिख देंगे, इधर पाँच बाई अट्ठारह लिख देंगे, अठारह दूना छत्तीस होता है, पाँच दूना दस हो गया मीटर प्रति सेकंड, हो गया आंसर। तो हो गया कंसेप्ट क्लियर। तो चलिए आज यहीं पे ब्रेक करते हैं और फिर मिलते हैं एक नए सेशन के साथ। जब तक दीजिए इजाज़त, जय हिंद, जय भारत।